eduseeker में आप सभी का स्वागत है। इंडिपेंडेंस के बाद India Nuclear technology को डेवलप करना चाहता था ताकि देश की एनर्जी नीड्स को पूरा किया जा सके और इसके साथ आर्थिक विकास किया जा सके। लेकिन इसके साथ India अपनी सिक्योरिटी नीड्स को भी ध्यान में रखते हुए Nuclear वेपन भी डेवलप करना चाहता था। Nuclear technology और Nuclear वेपन डेवलप करना तो India का एम था ही, लेकिन इसके साथ वो विश्व भर में global disarmament की बात करता है, जिसमें वो चाहता है कि किसी भी कंट्री के पास Nuclear वेपन ना हो और ना ही कोई कंट्री किसी भी रूप में न्यूक्लियर टेस्ट कंडक्ट करे। तो India की इस पॉलिसी में हमें एक कॉन्ट्राडिक्शन दिखाई देती है। इसी को Foreign Policy expert a paradox in India's nuclear policy कहते हैं, जिसमें India एक साइड पर Nuclear वेपन डेवलप करना चाहता है और दूसरी तरफ विश्व भर में global disarmament का मैसेज दे रहा है। तो India इस अपने पैराडॉक्स से कैसे सक्सेसफुली इमर्ज कर पाता है, कैसे विश्व को विश्वास दिलाता है कि वो एक रिस्पॉन्सिबल न्यूक्लियर पावर बन सकता है, और India की अब तक की Nuclear Policy में क्या-क्या चेंजेस आई है, कैसे इवॉल्व हुई, कौन से चैलेंजेस फेस करने पड़े, उसको समझने के लिए हम इस वीडियो को चार फेसेस में समझेंगे। हम पहले फेज से शुरू करते हैं जिसमें India अपने न्यूक्लियर प्रोग्राम को 1947 से लेकर 74 तक टाइम पे डेवलप करता है। तो इसको डेवलप करने के लिए India जो सबसे पहले शुरुआत करता है उसमें एटॉमिक एनर्जी कमीशन इस्टेब्लिश करता है 1948 में, जिसको हेड किया जाता है होमी भाभा के द्वारा। डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी भी क्रिएट किया जाता है जिसे 1954 में एस्टैब्लिश किया जाता है और नेहरू इसे हेड करते हैं। इसी टाइम पर India अपनी न्यूक्लियर साइंस पर बहुत भारी फंडिंग देता है और न्यूक्लियर प्रोग्राम को और भी ज़्यादा डेवलप करना शुरू कर देता है। अगर हम India की Nuclear Policy की बात करें उस टाइम पर, तो India काफ़ी क्लियर था कि हम न्यूक्लियर एनर्जी को क्रिएट करना चाहते हैं सिर्फ पीसफुल पर्पस के लिए। India यूनिवर्सल nuclear disarmament की भी बात करता है, जिसमें यह कहता है कि किसी के पास भी Nuclear वेपन नहीं होने चाहिए और किसी भी तरह से कोई न्यूक्लियर टेस्ट भी कंडक्ट नहीं करने चाहिए। India एक Nuclear वेपन फ्री वर्ल्ड का सपना देखता है और इस सपने में India का ये फ़ायदा होता है कि इससे India को एक वर्ल्ड मिलेगा जो न्यूक्लियर कन्फ्लिक्ट फ्री होगा, उसमें रिस्क कम होगा और साउथ एशियन कंट्री जो है जिसमें India भी आता है उसमें किसी तरह की एक्सटर्नल इन्फ्लुएंस नहीं होगा, जिसमें न्यूक्लियर पावर India पर दबाव नहीं डालेंगी। इससे India की अपनी सिक्योरिटी भी जो है वो भी बढ़ेगी। तो India पीसफुल न्यूक्लियर एनर्जी या डिसआर्मामेंट की बात तो करता है, लेकिन लीडर्स में एक अवेयरनेस भी थी कि अगर India Nuclear वेपन को भी डेवलप कर ले तो India का डिफेंस और डेटरेंस और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा, जिससे India को फ़ायदा होगा आने वाले टाइम पर। लेकिन पहले पहले चरण में India सिर्फ Nuclear technology को एडवांस करता है, वो भी पीसफुल पर्पस के लिए। 1955 में India कनाडा, यूएसए, यूके या फ्रांस जैसी कंट्रीज़ के साथ न्यूक्लियर कोऑपरेशन इस्टेब्लिश करता है, जिसमें वो अप्सरा लाइट वाटर रिएक्टर भी क्रिएट करता है 1956 में, जो एशिया का अपने आप में पहला ऐसा रिएक्टर होता है। फिर साइरस हैवी वाटर रिएक्टर भी क्रिएट किया जाता है में। इसके बाद India international atomic energy agency का मेंबर भी बनता है 1957 में। और अपने पीसफुल न्यूक्लियर प्रोग्राम के चलते हुए India partial test ban treaty जो 1963 में आती है उसको सपोर्ट भी करता है, साइन भी करता है। इस ट्रीटी के तहत जो भी न्यूक्लियर टेस्ट स्पेस या अंडर वाटर में होते थे उसको बैन कर दिया जाता है और इस ट्रीटी को India का भारी समर्थन भी मिलता है। लेकिन 1960s में कुछ ऐसे इवेंट्स होते हैं जिसकी वजह से India अपने न्यूक्लियर प्रोग्राम के बारे में दोबारा सोचता है और सोचता है कि न्यूक्लियर वेपन्स की क्या उसे ज़रूरत है। 1962 में चाइना के साथ India का वार होता है और चाइना 1964 में जाकर लोपनोर में अपना न्यूक्लियर टेस्ट कंडक्ट करता है। यूएसए और यूएसएसआर से जब India ये पूछता है कि अगर चाइना मुझ पे अटैक करेगा तो उस केस में क्या आप लोग मेरी मदद करोगे, लेकिन यूएसए और यूएसएसआर दोनों ही ये गारंटी नहीं प्रोवाइड कर पाते हैं कि वो उसकी हेल्प करेंगे। तो 1964 में पीएम लाल बहादुर शास्त्री छः महीने का टाइम देते हैं अपने साइंटिस्ट को कि जल्द से जल्द वो किसी तरह से न्यूक्लियर वेपन को डेवलप कर सकें। हालांकि वो तब न्यूक्लियर वेपन को डेवलप तो नहीं कर पाते, लेकिन उसी के टाइम पर 1965 में India और पाकिस्तान वार भी हो जाता है, जो ये एहसास दिलाता है India को कि उसके लिए इस वेपन को डेवलप करना कितना ज़रूरी है अपनी सिक्योरिटी को एनहेंस करने के लिए। इसी के साथ India को ये पता चलता है कि न्यूक्लियर वेपन दुनिया में बढ़ते जा रहे हैं। 1965 एक ऐसा टाइम था जब पांच ऐसी मेजर पावर जिसे पी फाइव नेशन भी कहते थे वो ऑलरेडी न्यूक्लियर वेपन डेवलप कर चुके थे, जैसे यूएसए 1945 में, यूएसएसआर 1949 में, यूके 1952, फ्रांस 1960 और चाइना 1964 में न्यूक्लियर टेस्ट करके न्यूक्लियर वेपन अक्वायर कर लेता है। और India इसी टाइम पर यह डिमांड करता है कि एक यूनिवर्सल नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी होनी चाहिए। ये जो नेशन ज़्यादा से ज़्यादा न्यूक्लियर वेपन अक्वायर कर रहे हैं इनको किसी तरह से रोकना होगा। हम, हम एक ऐसे विश्व में जीना चाहते हैं जहां पर किसी तरह का डर या दबाव ना हो न्यूक्लियर वेपन्स को लेकर। India की डिमांड पर न्यूक्लियर नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी भी आती है और इसे साइन भी किया जाता है 1968 में। लेकिन इसकी जो एक प्रोविज़न होती है जिसकी वजह से India इसे साइन नहीं करता वो ये थी कि एनपीटी ट्रीटी ने पूरे वर्ल्ड को दो पार्ट्स में स्प्लिट कर दिया था। एक न्यूक्लियर वेपन स्टेट, वो नेशन जिन्होंने 1967 से पहले न्यूक्लियर टेस्ट कंडक्ट किए थे वो न्यूक्लियर वेपन रख सकते हैं, और एक वो स्टेट जो नॉन न्यूक्लियर वेपन स्टेट कहलाएंगी, जो आने वाले टाइम पर किसी तरह का ना कोई टेस्ट कंडक्ट करेंगी और ना ही न्यूक्लियर वेपन एक्वायर कर सकती है। तो India को ये ट्रीटी डिस्क्रिमिनेटरी लगी, India ने इसको साइन करने से भी मना कर दिया।
नाइनटीन सेवेंटीज़ तक India को ये क्लियर हो जाता है कि उसको इंटरनेशनल सपोर्ट नहीं मिलने वाली और Nuclear weapons भी बढ़ते जाएंगे और Nuclear वेपन जो देश अक्वायर कर रहे हैं वो नेशन भी बढ़ते जाएंगे। तो इसी के चलते हुए India को लगता है कि हमें भी एक Nuclear वेपन को डेवलप करना चाहिए, लेकिन ये इतना आसान नहीं था। नाइनटीन सेवेंटीज़ में India के जो एक्सपर्ट्स हैं, जो लीडर हैं, वो दो रूप में डिवाइडेड हो गए थे, उनके दो कैंप्स बन गए थे। एक थे the hoc, जो ये फेवर करते थे कि India के Nuclear वेपन होने चाहिए, जिसे बाज कहा जाता था, और दूसरे थे डव्स, जो ये चाहते थे कि India Nuclear वेपन डेवलप ना करे, जो इसके अगेंस्ट में थे। लेकिन India पाकिस्तान का जो 1971 का वार होता है उसमें the hoc को ज़्यादा सपोर्ट मिलती है और ये डिमांड और भी ज़्यादा स्ट्रेंथन और कंसोलिडेट हो जाती है कि Nuclear वेपन India को क्रिएट करने चाहिए। इसी टाइम पर जब ये 1971 का वार होता है और हमें दिखाई देता है कि यूएसए ज़्यादा पाकिस्तान की तरफ खींचा चला जा रहा है और यूएसए चाइना के रिलेशन भी ठीक होते जा रहे हैं निक्सन और माओ की रिजीम के अंदर। चाइना पाकिस्तान यूएसए का एक फ्रंट बनता दिखाई दे रहा है जो India के अगेंस्ट काम कर सकता है आने वाले टाइम पर। इसी टाइम पर Phase-2 शुरू होता है जहां पर India ये डिसाइड करता है कि वो Nuclear वेपन हर हालत में डेवलप करेगा। 1974 से लेकर 1998 तक ये ऐसा टाइम है जिसमें India अपने Nuclear weapons डेवलप करता है और सबसे पहला जो न्यूक्लियर टेस्ट कंडक्ट करता है वो करता है पीएम इंदिरा गांधी की लीडरशिप के अंदर 18 मई 1974 को, जिसका कोड नेम दिया जाता है स्माइलिंग बुद्धा। क्योंकि ये टेस्ट पोखरण राजस्थान में किया जाता है, इसे पोखरण फर्स्ट न्यूक्लियर टेस्ट भी कहा जाता है और India का फर्स्ट न्यूक्लियर टेस्ट भी था। इसको India डिफाइन करता है कि ये एक पीसफुल न्यूक्लियर एक्सप्लोजन था, यानी किसी को हार्म पहुंचाने के लिए या किसी पर अटैक करने के लिए ये टेस्ट नहीं किया गया, ये सिर्फ एक पीसफुल न्यूक्लियर एक्सप्लोजन था। हमें इस टेस्ट के कॉन्सिक्वेंसेस भी देखने को मिलते हैं, रिएक्शन देखने को मिलते हैं, क्योंकि India ने यूएसए और कैनेडियन रिएक्टर को यूज़ करके ये टेस्ट के लिए मटेरियल प्रोड्यूस किया था। इसलिए यूएसए और कनाडा India के साथ जो भी न्यूक्लियर टाइज या असिस्टेंस मदद दे रहे थे वो सारी ख़त्म कर देते। इससे ये होता है कि कुछ नेशन इकट्ठे होते हैं जो लंदन सप्लायर ग्रुप बनाते हैं, जिसे आज न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप के नाम से जाना जाता है। ये ग्रुप ये करता है कि कोई भी जो न्यू नेशन है किसी भी न्यूक्लियर मटेरियल या न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी को अक्वायर करना चाहते हैं तो उन्हें ये टेक्नोलॉजी एक्सपोर्ट नहीं की जाएगी। इसी तरह से वो India को भी रोकना चाहते थे कि India भी आने वाले टाइम पर किसी तरह से न्यूक्लियर मटेरियल को अक्वायर ना कर सके। तो ये ग्रुप ने India को न्यूक्लियर मटेरियल अक्वायर करने के रास्ते बंद कर दिए। इसके बाद India ने डिसआर्मामेंट को सपोर्ट करना शुरू कर दिया। India नहीं चाहता था कि किसी के पास भी Nuclear वेपन हो और India ने यह भी सुझाव दिया कि हमें Nuclear वेपन कन्वेंशन लेकर आनी चाहिए। जैसे बायोलॉजिकल वेपन कन्वेंशन आए थे जिसमें हर तरह के बायोलॉजिकल वेपन को ख़त्म करने की मांग की गई थी 1972 में, और केमिकल वेपन कन्वेंशन आया जो 1993 में आया। India ने इन ट्रीटीज़ पर भी साइन किया। इसी तरह India चाहता था Nuclear वेपन कन्वेंशन भी लेकर आई जाए, लेकिन ये नहीं लेकर आई जाती और इसके बदले में लेकर के आया जाता है comprehensive test ban treaty CTBT।
जो 1996 में आती है, जो हर तरह के न्यूक्लियर टेस्ट को तो बैन करती है, लेकिन न्यूक्लियर वेपन को अक्वायर करने से पी फाइव नेशन जो है उसको नहीं रोकती है। तो इसीलिए India ने इस ट्रीटी को साइन नहीं किया, क्योंकि India चाहता था कि न्यूक्लियर वेपन किसी भी स्टेट के पास नहीं होने चाहिए। कुछ चंद नेशन अगर न्यूक्लियर वेपन रखते हैं तो ये दूसरे नेशन के लिए खतरा बनता है और ये सीटीबीटी ट्रीटी भी अपने आप में एक डिस्क्रिमिनेटरी ट्रीटी है। अब हम समझते हैं कि कोल्ड वॉर ख़त्म होने के बाद India कैसी परिस्थितियों से जूझ रहा था कि उसे अपना सेकेंड न्यूक्लियर टेस्ट भी करना पड़ा। यूएसएसआर का डिक्लाइन हो चुका था, जो India को ट्रेडिंग और पॉलिटिकल लेवल पर पहले सपोर्ट करता था। India इंटरनेशनल सैंक्शन फेस कर रहा था। यूएसए और कनाडा जैसी कंट्री India पर ये सैंक्शन लगाया हुआ था। India एनएसजी का मेंबर नहीं था, इसका मतलब है कि वो किसी और कंट्री से न्यूक्लियर मटेरियल एक्वायर नहीं कर सकता था। यूएसए वर्ल्ड को डोमिनेट कर रहा था। यूएस, ईयू, जापान और यूएस चाइना का फ्रंट India के अगेंस्ट एक रेडी हो रहा था। चाइना इकोनॉमिकली राइज कर रहा था और पाकिस्तान ने ऑलरेडी अपना न्यूक्लियर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप कर लिया था, इस लेवल पर डेवलप कर लिया था कि वो भी एक न्यूक्लियर वेपन क्रिएट कर सकता है। तो India इसी टाइम पर डिसाइड करता है कि उसे अपना एक सेकंड न्यूक्लियर टेस्ट कंडक्ट करना चाहिए। 11 मई 1998 को India तीन टेस्ट कंडक्ट करता है और दो दिन बाद 13 मई को दो टेस्ट और कंडक्ट करता है पीएम वाजपेयी की लीडरशिप में, जिसको नाम दिया जाता है ऑपरेशन शक्ति और इसे आज जाना जाता है पोखरण टू के नाम से। इसी टेस्ट के 10-15 दिन बाद पाकिस्तान भी न्यूक्लियर टेस्ट करता है चगाई हिल्स में बलूचिस्तान पे 28 और 30 मई को। अब हम समझते हैं Phase-3 को, जिसमें India एक न्यूक्लियर पावर इमर्ज होना शुरू हो जाता है, क्योंकि पोखरण टू के बाद India एक एस्टेब्लिश न्यूक्लियर पावर बन जाता है। इसके लिए India को न्यूक्लियर डॉक्ट्रिन क्रिएट करने की ज़रूरत थी और India के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र एक ड्राफ्ट करते हैं जो 17 अगस्त 1999 में आता है और इसके बाद इसी के ड्राफ्ट पर India का न्यूक्लियर डॉक्ट्रिन तैयार किया जाता है जो 4 जनवरी 2003 में पब्लिकली रिलीज कर दिया जाता है। इस न्यूक्लियर डॉक्ट्रिन में कुल मिलाकर आठ ऐसे डॉक्ट्रिन तैयार किए जाते हैं जो India को एक रिस्पॉन्सिबल न्यूक्लियर पावर बनाता है। सबसे पहले है क्रेडिबल मिनिमम deterrent, यानी India न्यूक्लियर वेपन इस लेवल तक अक्वायर करेगा कि वो अपने आप को डिफेंड कर सके। क्रेडिबल मिनिमम deterrent का मतलब है दूसरों को अटैक करने से रोक सके कि दूसरे सोचें अटैक करने से पहले India पर। India no first use की पॉलिसी में विश्वास करता है। इसका मतलब ये है कि अगर India पर कोई फर्स्ट न्यूक्लियर अटैक करता है तो उसकी रिटेलिएशन में, उसके जवाब में India अटैक करेगा। India पहले कभी भी न्यूक्लियर वेपन को यूज़ नहीं करेगा अटैक करने के लिए।
India जब रिटेलिएशन में अटैक करेगा जवाब में, तो वो अटैक इस लेवल तक किया जाएगा कि दूसरे को अनएक्सेप्टेबल डैमेज पहुंचाया जाएगा। फोर्थ डॉक्ट्रिन ये कहता है कि India अगर न्यूक्लियर अटैक करना चाहता है तो India की सिविलियन पॉलिटिकल लीडरशिप जो ऑथराइज करेगी, यानी देश के जो प्राइम मिनिस्टर है वो ही इस पे फैसला ले गए अटैक करना है या नहीं करना है, मिलिट्री डिसाइड नहीं करेगी। फिफ्थ डॉक्ट्रिन ये कहता है कि India non nuclear state पर कभी भी न्यूक्लियर अटैक नहीं करेगा। और सिक्स्थ डॉक्ट्रिन जो कंट्रोवर्शियल डॉक्ट्रिन है उसमें India ये कहता है कि अगर कोई हम पर बायोलॉजिकल या केमिकल वेपन से अटैक करता है तो हम उसके जवाब में न्यूक्लियर वेपन भी यूज़ कर देंगे। ये ज़रूरी नहीं है कि बायोलॉजिकल वेपन का जवाब बायोलॉजिकल वेपन से दिया जाए या केमिकल वेपन का जवाब केमिकल वेपन से दिया जाए, India उसके अगेंस्ट न्यूक्लियर वेपन भी यूज़ कर सकता है। इसके साथ सेवन पॉइंट्स ये है कि India न्यूक्लियर मटेरियल को एक्सपोर्ट करने को लेकर एक स्ट्रिक्ट कंट्रोल बरतेगा, सावधानी बरतेगा। लास्ट और एट्थ पॉइंट है कि India कमिटेड रहेगा कि nuclear weapon free world create किया जाए। इसका मतलब ये है कि अगर बाकी नेशन भी अपने न्यूक्लियर वेपन को ख़त्म कर देते हैं तो India भी उनके साथ मिलकर ये न्यूक्लियर वेपन अपने जो उसने क्रिएट किए हैं वो ख़त्म कर देगा। न्यूक्लियर डॉक्ट्रिन के साथ न्यूक्लियर कमांड अथॉरिटी भी क्रिएट की जाती है, जो 4 जनवरी 2003 cabinet committee on security nuclear command authority संगठित करती है। इसमें दो काउंसिल बनाई जाती है, एक पॉलिटिकल काउंसिल और एक एग्जीक्यूटिव काउंसिल। जो पॉलिटिकल काउंसिल होगी उसे हेड करेंगे प्राइम मिनिस्टर ऑफ India और एग्जीक्यूटिव काउंसिल को हेड करेंगे नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर। जब भी किसी पर न्यूक्लियर अटैक कंडक्ट करना हुआ तो एग्जीक्यूटिव काउंसिल पॉलिटिकल काउंसिल को एडवाइस करेगी कि कैसी परिस्थितियां हैं, क्या हमें अटैक करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, एग्जीक्यूटिव काउंसिल एडवाइस करेगी। पॉलिटिकल काउंसिल फैसला लेगी कि अटैक करना चाहिए और उस अटैक को ऑपरेशनलाइज करेगा, यानी कंडक्ट करेगा, एक्चुअली अटैक करेगा, वो करेगी स्ट्रेटेजिक फोर्सेस कमांड, जो हेड की जाएगी कमांडर इन चीफ, जिसका रैंक एयर मार्शल के इक्विवेलेंट होगा। India अब एक रिस्पॉन्सिबल न्यूक्लियर पावर बनता दिखाई देता है। पोखरण टू टेस्ट ने India की साउथ एशिया में क्या सिग्निफिकेंस है वो बता दी, और इसी के चलते हुए यूएसए भी देखने लगता है कि India एक उसका इमर्जिंग पार्टनर बन सकता है, उसकी सिग्निफिकेंस को एक्सेप्ट करता है, दोनों में रिलेशन ठीक होने शुरू होते हैं। यूएसए और India सिविलियन न्यूक्लियर कोऑपरेशन का अनाउंसमेंट करते हैं जुलाई 2005 में। India एग्रीमेंट में ये साइन करता है कि वो अपने सिविल और मिलिट्री न्यूक्लियर फैसिलिटीज़ अलग-अलग रखेगा। इसका मतलब ये होगा India की जो सिविल न्यूक्लियर फैसिलिटीज़ होगी वो इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी के सेफ गार्ड्स के चलते हुए उसकी देखरेख में रखी जाएगी, और जो मिलिट्री न्यूक्लियर फैसिलिटीज़ होंगी वो किसी भी तरह के भी इंटरनेशनल इन्फ्लुएंस से अलग रखी जाएगी। ये एग्रीमेंट में India साइन करता है। इस एग्रीमेंट की वजह से India को डी फैक्टो न्यूक्लियर रिकॉग्निशन मिलती है, यानी रियल न्यूक्लियर रिकॉग्निशन मिलती है इंटरनेशनल लेवल पर।
अगस्त 2007 में इंडिया यूएसए के साथ एक एग्रीमेंट और साइन करता है, जिसे वन टू थ्री एग्रीमेंट भी कहते हैं। इसी एग्रीमेंट के बाद इंडिया अगस्त 2008 में आईएई के साथ एग्रीमेंट करता है और सितंबर 2008 में न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप इंडिया को ये छूट दे देता है कि वो अब किसी भी देश से न्यूक्लियर मटेरियल और टेक्नोलॉजी को इंपोर्ट कर सकता है, यानी उनसे न्यूक्लियर मटेरियल को लेकर हेल्प ले सकता है जो उसे 1974 में करने से रोका गया था। अक्टूबर 2008 में इंडिया पर जो यूएसए ने 1974 के टेस्ट के बाद सैंक्शन लगाया था, वो सैंक्शन भी ख़त्म कर दिया जाता है। तो ये इंडिया के लिए एक बड़ी जीत मानी जाती है। इंडिया को एक रिकॉग्नाइज्ड न्यूक्लियर पावर पूरे वर्ल्ड के सामने इस टाइम तक मानने लगे थे। अब हम फेज़ फोर की बात करते हैं जो 2009 से लेकर 2020 तक चलता है, जिसमें इंडिया एक ऑलरेडी एस्टैब्लिश न्यूक्लियर पावर बन चुका है और इसमें अब रिसेंट डेवलपमेंट क्या हो रखी है, करंट स्टेटस क्या है इंडिया की Nuclear Policy का, वो समझेंगे। जिसमें इंडिया ने अब जो चार मेजर एक्सपोर्ट कंट्रोल रजीम है, यानी चार एक ऐसे इंस्टीट्यूशन जो न्यूक्लियर मटेरियल सप्लाई करते हैं, न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी सप्लाई करते हैं, इंडिया उसका मेंबर बन चुका है। जैसे कि missile technological control regime MTCR 2016 में इंडिया इसका मेंबर बनता है। वासेनार अरेंजमेंट के तहत इंडिया 2017 में एग्रीमेंट साइन करता है और उसका भी मेंबर बनता है, और 2018 में इंडिया ऑस्ट्रेलिया ग्रुप का भी मेंबर बन चुका है। तो ये रही तीन मेजर एक्सपोर्ट कंट्रोल रजीम जो न्यूक्लियर मटेरियल सप्लाई करती है। और फोर्थ जो न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप है, इंडिया इसका अभी तक मेंबर नहीं बना है, क्योंकि इसके मेंबर बनने के लिए सारे मेंबर की सहमति जरूरी है और चाइना इस पर सहमति नहीं देता है। चाइना कहता है जब तक India nuclear non proliferation treaty को साइन नहीं करता, हम उसे न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप का मेंबर नहीं बना सकते। अगर आज 2020 की बात करें तो इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी के सेफगार्ड के अंतर्गत इंडिया के 29 रिएक्टर्स हैं जो काम कर रहे हैं और 2019 सिप्री ईयर बुक के अकॉर्डिंगली इंडिया के पास 130 से लेकर 140 तक न्यूक्लियर वेपन है, जो एक उनका एक रफ एस्टिमेट है जो उन्होंने न्यूक्लियर मटेरियल कितना है इंडिया के पास उसके अकॉर्डिंगली निकाल कर देखा है। करंटली इंडिया अभी तक no first use of nuclear weapon की पॉलिसी में विश्वास रखता है और उस पर ऑफिशियली कमिटेड भी है। लेकिन पोखरण न्यूक्लियर टेस्ट की साइट पे अगस्त 2019 पे डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह ने एक स्टेटमेंट दी थी कि इंडिया की no first use policy जो है वो परमानेंट नहीं है, अगर सर्कमस्टांसेस चेंज होंगे तो ये पॉलिसी भी चेंज होगी। इस स्टेटमेंट की वजह से कई सारे न्यूज़पेपर आर्टिकल, कई सारे ओपिनियन आर्टिकल लिखेंगे जिसमें ये कहा गया कि शायद India no first use policy को आने वाले टाइम पर बदल देगा। लेकिन करंटली इंडिया ने no first use policy को नहीं बदला है। आने वाले टाइम पर बदलने का सुझाव जरूर हो सकता है, वो बदलता है या नहीं वो आने वाला टाइम ही बताएगा।
तो आप भी अपनी ओपिनियन कमेंट करके बताएं कि आपको क्या लगता है कि India को अपनी नो फर्स्ट यूज़ की पॉलिसी में किसी तरह का चेंज करना चाहिए, चाहे जितनी भी सर्कमस्टांसेस या परिस्थितियां बदलती है, कठिन होती है। क्या India को अपनी डिफेंस के लिए या अपनी सिक्योरिटी को देखते हुए फर्स्ट अटैक की पॉलिसी लेकर आनी चाहिए या नहीं लेकर आनी चाहिए? आप इसके बारे में क्या सोचते हैं, कमेंट करके ज़रूर बताना। इस वीडियो की रिक्वेस्ट की थी हेमंत शाह ने, आप भी इसी तरह वीडियो की रिक्वेस्ट कर सकते हैं। कमेंट कीजिए किसी टॉपिक पर और किसी अगर स्टूडेंट का टॉपिक आपको पसंद आता है उस स्टूडेंट के कमेंट को सपोर्ट कीजिए। उस स्टूडेंट के कमेंट के नीचे प्लस वन लिखिए और हमें बताइए कि आपको टॉपिक वो कितना इंपॉर्टेंट लगता है। एक स्टूडेंट की हम एक ही वोट काउंट करेंगे। तो इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जो मैंने वीडियो बनाने में सोर्सेस को यूज़ किया है वो आपकी स्क्रीन पर है, आप स्क्रीन से देख सकते हैं। Thank you.